बात कर रहे हैं IRFC की, इंडियन रेलवे फाइनेंस सर्विस की। आज के दिन की बात करें तो फिलहाल स्टॉक छोटी मोटी गिरावट के साथ ट्रेड करता नज़र आ रहा है। हम देख सकते हैं इस वक्त स्टॉक जो है one eighty four rupees point thirty पैसे पर ट्रेड करता नज़र आ रहा है। जब स्टॉक ने रिजेक्शन लिया था 200 का लेवल ब्रेकडाउन किया था, हमने डिस्कस किया था 180 के लेवल को मेजर सपोर्ट के तौर पर। देख सकते हैं स्टॉक इस वक्त उसी के ऊपर सस्टेन होता नज़र आ रहा है। लेकिन एक दफ़ा चार्ट पैटर्न को भी देखना ज़रूरी है IRFC के लिए, ताकि इसका चार्ट पैटर्न हमको थोड़ा सा समझ में आए, इसको एनालाइज करने की अब हम कोशिश करते हैं। रिजेक्शन लिया था, उसके बाद 200 पे सपोर्ट लिया, एक जंप आया 210 तक का, अगेन रिजेक्शन और लो ब्रेकडाउन, फिर जंप आया है ऑलमोस्ट 190 के लेवल से कहाँ तक का, 200 तक का, वहाँ से रिजेक्शन लेकर लो ब्रेकडाउन किया है। तो यहाँ आप जो IRFC का चार्ट पैटर्न दिखा रहा है, हमको लो और लो चार्ट पैटर्न देखने के लिए मिल रहा है, लो और लो। तो अब जंप आता है तो जंप पे थोड़ा सा हमको अवेयर रहना, इंतज़ार करना होगा। नीचे की ओर 180 का लेवल मेजर सपोर्ट है, ब्रेकडाउन नहीं होना चाहिए। 200 के लेवल को ब्रेकआउट करने के लिए IRFC को 180 के ऊपर ही सस्टेन होना पड़ेगा। अगर स्टॉक 180 के लेवल को ब्रेकडाउन कर गया तो वैसे कंडीशन में फिर 170 तक का भी फॉल दिखा सकता है, जहां सपोर्ट लेकर लगातार रैली देखने के लिए मिली थी। तो अब अगर स्टॉक बाउंस बैक करता है, जंप आता है, तो इमीडिएट टारगेट 190, इसके ब्रेकआउट के बाद नेक्स्ट टारगेट बनेगा 200 का लेवल। देख सकते हैं जहां से स्टॉक ने रिजेक्शन फेस किया है। इस लेवल का ब्रेकआउट इंपॉर्टेंट है 200 का, लगातार तेज़ी के लिए। अगर IRFC 200 के लेवल को ब्रेकआउट करके क्लोजिंग भी दे गया तो वैसे कंडीशन में फिर अप ट्रेंड का सिग्नल रहेगा। फिर नेक्स्ट टारगेट 210 और 220 तक का भी जंप फिर IRFC में देखने के लिए मिल सकता है। वीडियो एजुकेशन पर्पस के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। अगर आप DEMAT ACCOUNT ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।